हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज आप लोग को आलू दम बना के दिखाऊंगी कि मैं कैसे dum aalu बनाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बॉयल वाला आलू ली हूँ और उसको क्यूब में काटी हूँ। और यहाँ पे है टमाटर, एक छोटा टमाटर है, उसको छोटा छोटा काटी हूँ। और मसाला में यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज, यहाँ पे अदरक को कद्दूकस कर दी हूँ, मिर्चा है और ये है लहसुन चार पांच कली, उसको इसी तरह से उसको भी क्रश कर दी हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहले यहाँ पे एक मैं कढ़ाई ली हूँ, कढ़ाई मेरा गर्म हो गया है, इसमें मैं सरसों तेल ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे दो चम्मच सरसों का तेल ली हूँ और इसमें अभी मैं खड़े मसाला ऐड कर रही हूँ। तो dalchini, इलायची और काल, काली मिर्च, जितना भी आपके पास खड़े मसाला है। और उसके पास उसके बाद यहाँ पे मैं जो काट के रखी थी प्याज, उसको मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। और एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे और प्याज को थोड़ा सा हल्का ब्राउन होने तक इसको पकाएंगे। तो देखिए हमारा प्याज लगभग हो गया है। इसमें जो कद्दूकस करके रखी थी अदरक और ये जो हरी मिर्च, यहाँ पे मैं तीन हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। और आपको जितना तीखा पसंद है उसी हिसाब से मिर्च ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए लहसुन भी ऐड कर दी। तो सारे जितना भी मैं काट के रखी थी सारे ऐड करने के बाद यहाँ पे जो एक मीडियम साइज़ का जो टमाटर उसको भी ऐड कर दी हूँ। तो देखिए यहाँ पे अभी मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लूँगी और जल्दी से जैसे मेरा टमाटर पक जाएगा इसलिए मैं नमक मसाला के साथ ही ऐड करती हूँ। तो स्वाद अनुसार यहाँ पे मैं नमक ऐड कर दी। अभी थोड़ा सा इसको ढक के पकाएंगे जब तक हमारा जो टमाटर है वो सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे मैं तीन चम्मच दही ली हूँ, ये होममेड दही है, मैं जमाती हूँ घर में। तो इसी दही में मैं मसाला जो पाउडर वाला मसाला है उसको ऐड करूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैं हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्चा पाउडर थोड़ा सा, साले सारे जितना भी ड्राई मसाला है पाउडर वाला उसको इसी तरह से दही के साथ मिलाएंगे। और थोड़ा सा पानी इसमें देखिए पानी का ज़रूरत पड़ रहा है, सूखा है दही, तो इसी तरह से मिक्स करके उसमें डालेंगे कढ़ाई में। ऐसे करने से हमारा जो दही है वो फटेगा नहीं। और देखिए हमारा जो टमाटर है वो भी सॉफ्ट हो गया है। अभी हम लोग जो मिक्स करके रखे थे दही के साथ पाउडर वाला मसाला उसको इसमें ऐड करेंगे।
तो देखिए सारे मसाला को हमने ऐड कर दिए, दही भी। इससे जो आलू दम में चटपटा सा एक स्वाद आएगा, इसीलिए मैं यहाँ पे दही ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर दी हूँ और सारे मसाला को अच्छे से कस लेंगे। तो देखिए हमारा मसाला लगभग कस गया है। तो जो बॉईल करके रखे थे आलू और थोड़ा क्यूब साइज़ में हम लोग काटे थे, उसको भी ऐड कर देंगे। ये देख सकते हैं, अच्छे से मिला लेंगे और जितना पानी चाहिए पानी उसी हिसाब से इसमें डालेंगे। ज़्यादा नहीं झोल बनाएंगे, थोड़ा सा ही। तो इसको थोड़ा देर मीडियम आंच में इसको पकने देंगे, एक बॉयल आने तक इसको पकाएंगे। तो देखिए हमारा जो आलू दम में बॉयल आ गया है, ये बन के रेडी हो गया है। अभी गैस का फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसमें धनिया पत्ता से गार्निशिंग कर लेंगे। और इसको हम लोग आज खाएंगे पूड़ी के साथ। तो पूड़ी और आलू दम, उसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होता है। तो आशा करती हूँ आप लोग को आज का ये रेसिपी आलू दम पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए और जिन लोगों ने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच।